मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के हमारे सभी नवीन दर्शकों, भविष्य के गर्भ में क्या छुपा है ये हम सब जानना चाहते हैं। हम सब जानना चाहते हैं अगले साल हमारा मकान का सपना पूरा होगा या नहीं, क्या प्रमोशन होगा, जॉब चेंज करनी चाहिए, जॉब छोड़कर व्यापार करना चाहिए, व्यापार को एक्सपांशन करना चाहिए, शादी का क्या इस साल योग बनेगा, शादी हो चुकी है तो क्या संतान रूपी हमें एक अनमोल उपहार इस साल मिल पाएगा, क्या इस साल हम विदेश यात्राएं कर पाएंगे, क्या इस साल हम खुशियां सारी बटोर पाएंगे, जो मनोकामना है वो क्या ईश्वर इस साल पूरी करना चाहता है। यही सब कुछ चंद सवालों के जवाब लेकर मैं आपके सामने आया हूं। मैं बात कर रहा हूं वार्षिक राशिफल की। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे कुंभ राशि और 2018 कैसा जाएगा उस पर। सबसे पहले हम देखते हैं कि कुंभ राशि वाले लोगों के अंदर पॉजिटिव पॉइंट्स क्या होते हैं। देखिए, आमतौर पर कुंभ राशि वाले इंसान अपनी धुन के पक्के होते हैं। ऐसे लोगों से प्यार से आप कुछ भी करवा सकते हैं, जिद नफरत से आप कुछ नहीं करवा सकते हैं। और ये लोग अपनी धुन के पक्के के साथ साथ कुछ जिद्दी भी होते हैं। मतलब अगर इनको लग गया कि ये काम मुझे पूरा करना है, फिर ब्रह्मा जी भी नहीं रोक सकते, अपना काम पूरा करके ही मानते हैं, चाहे उसमें कितने ही साल क्यों ना लग जाए। अपने में बौद्धिक क्षमता ये समेटे हुए रहते हैं। बौद्धिक क्षमता यानी भगवान गौतम बुद्ध जो थे, उनके अंदर जो क्षमता थी, जो सत्य का ज्ञान हुए उन्हें हुआ था, ये बौद्धिक शब्द शायद वहीं से ही निकला है। तो ऐसे लोगों में एक सत्य का ज्ञान होता है, एक क्षमता, एक स्किल अलग तरह की होती है। आप ऊपर से भले ही कठोर हो, जिद्दी हो, हटी हो, लेकिन वो आमतौर पर अंदर से आप बहुत मुलायम और नम्र होते हैं। राग, द्वेष, वैमनस्य रखने वाले इंसान से आप दूरी बना के रखते हैं। अंदर से उतने ही आप दिल आपका दार्शनिक रहता है। अलग तरह के विचार रखने की आप काबिलियत रखते हैं। जब भी किसी ग्रुप डिस्कशन में वो कहीं लोगों के साथ बैठें तो आपके जो विचार है, जो आपके थॉट्स हैं, वो और लोगों से बेहतर होते हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि सब अच्छा ही अच्छा है आपके अंदर, कुछ नेगेटिविटी भी आपके अंदर होती है जिसे भी जानना ज़रूरी है। ऐसे इंसान की बात स्वीकार ना किए जाने पर ये लोग बहुत ज़्यादा क्रोधित हो जाते हैं और क्रोध में ज़ुबान के जो साथ संबंध है दिमाग का वो कट जाता है और उस पर कुछ ऐसे कटु वचन ऐसे लोग बोल देते हैं जिससे आपके संबंध कमज़ोर हो जाते हैं। कभी-कभी तो क्रोध में अपना मानसिक संतुलन खोकर चीखने चिल्लाने लगते हैं, जिससे अपना खुद का बड़ा नुकसान कर बैठते हैं। ऐसे लोगों को ये ध्यान रखना चाहिए कि क्रोध से आपको कोई लाभ नहीं मिलेगा। इस राशि वाले इंसान को भोगवादी कहा जा सकता है। सांसारिक माया जाल में उलझे रहने के पश्चात भी दार्शनिक विचारों को समावेश प्रॉपर ये कर नहीं पाते हैं। कई बार ऐसे लोग दो घोड़े पर सवारी करने की ज्यादा कोशिश कर लें करते हैं, ये भी कर लूं वो भी कर लूं, उस चक्कर में पूरा काम कोई कर नहीं पाते हैं। इसलिए बड़ी समझदारी से एक ही धुन पर रहना चाहिए तो अच्छा रहता है। अब हम बात करते हैं कि कुंभ राशि वाले लोगों का बिजनेस की पोजीशन 2018 में कैसी जाएगी।
शुरुआत देवताओं के गुरु बृहस्पति बड़ा आशीर्वाद आपको दे रहे हैं, क्योंकि तुला राशि में बृहस्पति और साथ में मंगल का परिजात योग से आपकी शुरुआत होगी, यानी बिजनेस स्टार्टिंग में ही कुछ नई योजनाओं से शुरू हो सकता है। वो चलते चलते अप्रैल तक तो सब कुछ ठीक चलेगा। 2 मई से 6 नवंबर तक मंगल की सेवंथ हाउस पर दृष्टि वो बिजनेस को अच्छे ढंग से चलाने में एक, एक समझ सकते हैं कि स्टार्टअप दे सकती है आपको। आप इस इरादे में मत बैठिए कि आप बहुत तेजी से चलना तो चाहते हैं, लेकिन कोई और आकर किक मार ले और आपको धक्का दे दे, ये नहीं हो पाएगा। आपको खुद ही अपनी योजनाओं को तैयार करना होगा और उस पर अमल करने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि ये साल मंगल की जो एनर्जी आपको मिलने वाली है उससे आपको एनर्जी के साथ साथ आपने अगर होश रखा, थोड़ा सा रिसर्च अपने बिजनेस में किया और उसको प्रॉपर ढंग ढंग से डेवलपमेंट किया, आलस्य को दूर भगाए, तो ये समझ लीजिए 2018 आपका है। नई भागीदारी बनेगी, यानी बिजनेस पार्टनरशिप बनेगी, जो कि अच्छे परिणाम भी आपको दे सकती है। अगर आपका खुद का कारोबार है तो इस साल अप्रत्याशित मुनाफा हो सकता है। इस अवधि में आप कारोबार के विस्तार की योजना भी बना सकते हैं। पुराने बिजनेस को बेचकर नया बिजनेस शुरू करने की भी योजना आप बना सकते हैं, जो हो सकता है। हालांकि इसके लिए आपको अच्छे खासे पैसों की जरूरत होगी, जिसके लिए आपको लोन भी लेना होगा और उसे ले लीजिएगा। अगर आपका व्यवसाय आर्ट, डिजाइनिंग, फैशन, आर्किटेक्ट, किसी प्रकार के लग्जरी प्रोडक्ट्स का है, श्रृंगार का है या फिर फैशन का है और दिखावा है, मीडिया लाइन का जो होता है उसमें, और किसी प्रकार का इंपोर्ट से जुड़ा हुआ है, तो आपके लिए बहुत अच्छा साल कहा जा सकता है। वहीं अगर आप किसी सर्विस इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं और वो भी विदेश से है, तो आपकी कमाई अच्छी होने वाली है। किसी भी दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने से पहले उसकी जांच अवश्य कर लेनी चाहिए। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो राहु की टेंथ हाउस पर दृष्टि होने से आप नौकरी पेशा हैं तो यह साल आपके लिए किसी तोहफे से कम नहीं हो सकता है। राहु इस साल आपकी 2 या 3 बार transfer, job change, job change होते होते वाली स्थिति तक भी लाकर खड़ा कर सकता है। इस अवधि में आप खूब मेहनत करें, क्योंकि कई बार आपको ऐसा लगेगा कि मुझे मजा नहीं आ रहा है, मुझे कुछ और करना चाहिए, कहीं और जॉब करनी चाहिए। उस और जॉब को अप्लाई करने के बाद जो इंतज़ार का वक्त होता है अपॉइंटमेंट के लिए कि आपका इंटरव्यू आ जाए, तब तक आप जो एग्जिस्टिंग जॉब है उस पर ढंग से मेहनत नहीं करते हैं, वो भी एक नेगेटिव पॉइंट आपके भाग्य में जुड़ जाता है। इसलिए ये गद्दारी मत करिएगा। और सीनियर्स आपके साथ आपके काम की तारीफ ज़रूर करेंगे। सैलरी में अच्छी वृद्धि होने के भी चांसेस हैं। पदोन्नति के चांसेस भी 11 अक्टूबर के बाद बनेंगे। इस साल आप सकारात्मक सोच के साथ अपने आसपास के लोगों के प्रति समर्पण का भाव आपको रखना होगा। आप ये सोचना बंद कर दीजिए कि आपका मुनाफा कितना हो रहा है, आपका फायदा कब होगा। आप सबसे पहले दूसरों की तारीफ, दूसरों का फायदा, दूसरों के लिए हम क्या मदद कर सकते हैं, वही भाव आपको रखने होंगे।
चेहरे पर मुस्कुराहट रखिए, आप देखेंगे कि आपके चारों तरफ अपने लोग बहुत सारे इकट्ठे हो रहे हैं। इन सब की पॉजिटिव अप्रोच और एनर्जी आपको प्रमोशन दिला सकती है। हालांकि ऑफिस में होने वाले वाद विवादों से आप उलझे हुए नजर आएंगे, जिससे आपको खुद को तकलीफ होगी। इस दौरान आप नई जिम्मेदारी लेंगे और उससे लेने से झिझके भी झिझक भी जाएंगे। इससे आपकी योग्यता में कुछ कमी देखी जा सकती है। सीनियर्स के साथ संबंध आपको अच्छे बना कर रखने होंगे। छोटे या मोटे विवाद से आपको दूरी बना के रखनी चाहिए। वो ही समझदारी पूर्वक आपके प्रमोशन के लिए बहुत अच्छा हो सकता है। जॉब के लिए 2 मई से 6 नवंबर के बीच का समय परफेक्ट है, उसमें भी जुलाई और अगस्त परफेक्ट कहा जा सकता है। अब बात करते हैं फाइनेंशियल कंडीशन कुंभ राशि की कैसी रहेगी। 7 मार्च से 2 मई तक मंगल की धन भाव पर दृष्टि होने से आपको साल 2018 में पैसे कमाने हैं, ये आपका ध्येय है। इसमें फाइनेंशियल पोजीशन बहुत अच्छी रह सकती है। आपको खर्चे, कर्जे कैसे चुकाऊंगा, इस सब पर एनर्जी लगाने से बढ़िया है कि आप धन कमाने में अपनी एनर्जी लगाएं और आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए आपको और मेहनत करनी चाहिए और कुछ ऐसे इन्वेस्टमेंट आपको करने चाहिए जो कि शुरुआत में हो और मध्य में हो, ताकि जो शुरुआत में इन्वेस्टमेंट किया वो मध्य में उसका लाभ मिल सके, जो मध्य में इन्वेस्टमेंट किया वो साल के अंत में उसका प्रॉफिट मिल सके। तो कुछ इस प्रकार की आपको इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग करनी होगी जिससे आपको पैसे की तकलीफ ना हो। याद रखिएगा इस चीज़ को। कड़ी मेहनत निश्चित रूप से अपने लक्ष्य तक आपको पहुंचे बिना रुकना नहीं है, तो सुखद परिणाम फाइनेंशियली आपको मिलेंगे। पैसे की आवक तो रहेगी लेकिन खर्चा खूब होगा। इस साल आप बहुत सारी लग्जरी पर खर्चा कर सकते हैं, ज़रूरतमंद और बुनियादी चीज़ों पर भी खर्चा करेंगे, लेकिन मैनेजमेंट बेहतर करना बहुत ज़रूरी है। इस अवधि में आप पुराने कर्ज से कर्ज को भी काफ़ी हद तक चुकाकर निश्चित हो सकते हैं। आपको कई सुनहरे मौके मिलेंगे जिससे आप अच्छा प्रॉफिट शेयर मार्केट में कमा सकते हैं। बस आंख और कान खुले रखिएगा। बढ़ते आगे और बात करते हैं कि जिन लोगों के साथ हमें असली मजा आता है उन लोगों के साथ आपके संबंध कैसे रहेंगे, जैसे पति पत्नी, माता पिता, फैमिली, फ्रेंड्स के साथ आपके रिलेशन कैसे रहेंगे। अब मैं आपको वो बताता हूं। देखिए, फैमिली की जो घर होता है फोर्थ हाउस भी होता है। केतु की फोर्थ हाउस पर दृष्टि होने से जो फ्रेंड्स का घर होता है, फैमिली के साथ एटमॉस्फेयर अच्छा करने के ओवरऑल जो सुख का घर होता है उसे माना जा सकता है। उस पर केतु की दृष्टि आपके पारिवारिक जीवन में कुछ ठीक ठाक स्थिति रखेगी और जिंदगी को अच्छे ढंग से व्यतीत करने के लिए आपको टाइम देना होगा। अब आपको जॉब में भी टाइम देना है, बिजनेस में टाइम देना है, तरक्की भी करनी है, 2018 अच्छा भी जाने वाला है। इन सब चीज़ों में आपको कहीं ना कहीं तो सैक्रिफाइस, कॉम्प्रोमाइज, एडजस्ट करना होगा। वो आप अपने फैमिली के साथ करेंगे जिससे उन लोगों को लगेगा कि मेरे पति, मेरे पिता, मेरे बेटा, मेरे परिवारजन नज़रअंदाज कर रहे हैं। तो आपको कुछ समीकरण इस प्रकार का बिठाना चाहिए ताकि सब लोगों को आप खुशियां दे सकें। और ये याद रखिएगा कि खुशियां परिवार के साथ सबसे ज़्यादा आती है। इसीलिए शायद ऋषि मुनियों ने होली के बाद, दीपावली के बाद एक रामा सामा का पर्व बनाया और बहुत सारे ऐसे इवेंट बनाए, पारिवारिक कुछ ऐसे शुभ और मांगलिक कार्य बनाए जिसमें सब लोग गेट टुगेदर मिल सकते हैं। तो यह मिलन आप जारी रखिएगा।
जीवन साथी का पूरा सहयोग आपको मिलेगा और बच्चों से आपको मधुरता बनाकर रखनी चाहिए। आप ये सोचना बंद कर दीजिए कि बच्चों को हमेशा मुझे समझाना है। बच्चों को समझना उतना ही जरूरी है जितना हम समझाते हैं। इस साल आप नकारात्मक ऊर्जा से कुछ हद तक घिरे हुए नजर आएंगे। बच्चों पर बार बार चिल्लाना, चीखना, उनकी कमियों को उजागर करना, उनकी कमियों के बारे में उनको बार बार कोसना, ये बंद करिए। कभी कभार परिवार के सहित एक अच्छे डिस्कशन के लिए शहर से दूर या अपने राज्य से कहीं दूर जाकर तीन चार दिन छुट्टियां मनाइए और बहुत अच्छे पॉजिटिव एनवायरनमेंट में अपने पर, परिवार के लिए हम आगे कैसे बढ़ें उसकी योजना बनानी चाहिए। अगर आप इस साल अपने परिवार सहित यात्रा करना चाहते हैं तो तीर्थ यात्रा का अवसर आपको जरूर मिलेगा और उसमें भी द्वादश ज्योतिर्लिंग में से किसी एक ज्योतिर्लिंग की आप यात्रा करेंगे और भगवान शिव भोलेनाथ का आशीर्वाद आप पर पूरा मिलेगा। मार्च से अप्रैल के बीच में गुस्से पर कंट्रोल रखें, वरना वैवाहिक जीवन और पारिवारिक जीवन और फ्रेंडशिप में दरार और तकलीफ आ सकती है। और 11 अक्टूबर से दिसंबर तक पारिवारिक जीवन बेहतर रहेगा। अब बात करते हैं रिलेशनशिप की। जो भी लोग प्रेमी और प्रेयसी हैं, प्यार, इश्क और मोहब्बत से जुड़े हुए लोग हैं, उन लोगों के लिए इस साल इस साल रिलेशनशिप जो है वो प्यार के मामले में मिले जुले परिणाम देने वाला रहेगा। आप खुद थोड़े से कंफ्यूज अपने आप को पाएंगे कि मैं जिससे शादी करना चाहता हूं या चाहती हूं, क्या वो परफेक्ट है? माता पिता तो मना करते हैं, क्या हमें शादी उनके विरुद्ध कर लेनी चाहिए? क्या हम शादी करके ज़्यादा खुश रह पाएंगे? आप अपने अंदर ही बहुत दुविधापूर्ण स्थिति में रहेंगे। इस दौरान कुछ उतार चढ़ाव, कुछ खट्टे और मीठे यादों के साथ 2018 गुजरेगा। एक दूसरे पर पूरा विश्वास और समर्पण रखना होगा। शक की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। साल साल के शुरुआत में ही कुछ मतभेद देखे जा सकते हैं, लेकिन छोटी छोटी बातों, बहस और शक से आपको किनारा कर लेना चाहिए, क्योंकि इससे आपको नुकसान होगा, फायदा कुछ नहीं होगा। एक दूसरे को समझने की ज़्यादा कोशिश करिएगा। अगर आपको शादी करनी है तो इस साल 13 जुलाई से 11 अक्टूबर के बीच में आप अपने परिवार को बताइए, इसी दौरान शादी करिए, या फिर 11 अक्टूबर से दिसंबर के मध्य शादी का जो सही टाइम आता है उस टाइम आप शादी कर सकते हैं। ये बात ज़रूर है कि आपको सोच विचार कर फैसला लेना चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि आप कुंभ राशि वाले लोग इस साल बहुत कंफ्यूज होंगे और कंफ्यूजन को दूर करने के लिए वक्त देना चाहिए। कुंडली मिलान प्रॉपर होनी चाहिए, फिर आगे बढ़ना चाहिए। रोमांस, घूमना फिरना, एंटरटेनमेंट, इसके लिए बहुत आपको मौके मिलेंगे जो ये यादगार पल आपके लिए रहेंगे। अब बात करते हैं जिसकी जीवन में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस है हम सब के लिए, वो है सेहत। 2018 में सेहत की पोजीशन के लिए शनि की एट्थ हाउस पर दृष्टि होने से इस साल एक्सीडेंट, हड्डी टूटना, ऑपरेशन, छोटा या बड़ा शल्य चिकित्सा के योग बनेंगे। कुंभ राशि वाले जातकों को अच्छी सेहत के लिए अब बातें करना बंद करना होगा और ये सोच रखना बंद करना होगा, मेरे पास तो टाइम ही नहीं है अपनी सेहत के लिए। अपनी ही सेहत के लिए टाइम नहीं है तो फिर किसके लिए टाइम है? ये गंभीरता का प्रश्न है, आपको इस पर विचार जरूर करना चाहिए। किसी भी प्रकार की गंभीर बीमारी की संभावना यहाँ पर शनि बना रहे हैं। अगर आपके परिवार में किसी को कैंसर है तो आप प्रॉपर चेकअप करवाइए, क्योंकि आपको भी किसी प्रकार का ला इलाज बीमारी का योग बन रहा है। मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, आगाह कर रहा हूँ, जिसके लिए प्रॉपर चेकअप कराना चाहिए। और त्याग की भावना आपको इस साल पैदा करनी होगी। शराब पीते हैं, सिगरेट पीते हैं, गलत खान पान का आपका योग है, आप वैसे शौक रखते हैं, तो उस पर त्याग करना होगा आपको। कुछ दिनों के लिए, कुछ महीनों के लिए, कुछ समय के लिए उसे छोड़कर प्रॉपर अपने रूटीन चेकअप कराना होगा। लेकिन इसका मतलब ये कतई नहीं है कि आप सिर्फ चेकअप करवाते रहें और एंजॉयमेंट को भूल जाएं। एंजॉय अपनी जगह पर है, चेकअप अपनी जगह पर है। दिनचर्या पर विशेष ख्याल रखना होगा ताकि आप तंदुरुस्त और चुस्त रह सके। मंगल उच्च राशि का आपको इस साल बहुत एनर्जी देगा, लेकिन उसके साथ साथ अगर हम थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो अच्छा रहेगा। अप्रैल के मध्य से और सितंबर तक की अवधि में आपको बहुत सारी तकलीफों का सामना करना पड़ सकता है। व्यस्तता के कारण नींद की कमी हो सकती है, उदर पीड़ा, पेट की तकलीफें, ये सारी तकलीफ आपको हो सकती है। स्पेशली शल्य चिकित्सा का ध्यान रखना होगा। अब बात करते हैं हमारे प्यारे स्टूडेंट्स की, जो देश का ही नहीं हम सबका भविष्य है। आने वाली पीढ़ी को हम क्या देंगे और वो अपने लिए क्या करने वाले हैं, इस पर बात करते हैं। सात मार्च से दो मई तक मंगल की फिफ्थ हाउस पर दृष्टि होने से और तुला राशि की बृहस्पति होने से कुंभ राशि वाले जातकों के लिए शिक्षा के मामले में यह साल सुनहरा कहा जा सकता है। विद्यार्थियों के जीवन में कई सारे बदलाव होंगे, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप मेहनत करना और पढ़ाई करना छोड़ दें। इस बार आपको ऐसा लगेगा कि मैंने गलत सब्जेक्ट ले लिया है जिसे मुझे छोड़ देना चाहिए, मुझे चेंज करना चाहिए। इस मामले में आप थोड़े से कंफ्यूज रहेंगे, किसी बातों पे आकर आप अपने सब्जेक्ट को डिस्टर्ब कर सकते हैं। इस पर आपको सोच विचार कर, दो लोगों से सलाह लेकर, प्रॉपर काउंसलिंग करके फिर ही सब्जेक्ट चेंज करने के बारे में सोचना चाहिए। सफलता का कोई भी शॉर्टकट नहीं होता, इसे दिमाग में अच्छी तरह बिठा लीजिए। इसीलिए अपने स्तर पर मेहनत करनी है और कुछ समय के लिए आपके आत्मविश्वास और याददाश्त को जगाने के लिए अखरोट खाइए, बादाम खाइए और साथ में कुछ मेडिटेशन कीजिए, योग करिए, प्राणायाम कीजिए, खेल कूद पर ध्यान दीजिए ताकि स्ट्रेस बर्न हो सके। वैसे ये सारी स्थितियां ज़्यादा दिन तक परेशान आपको नहीं करेगी, परंतु इस साल विदेश जाने के लिए, सब्जेक्ट चेंज करने के लिए, अपने पढ़ाई को किसी और शहर या देश या राज्य में जाकर करने के लिए ये सारे सपने आपके साकार हो सकते हैं। लेकिन हर एक लक्ष्य के लिए, हर एक कर्म करने से पहले ज़रूर सोचिएगा दो बार, क्या मैं ये सही कर रहा हूँ, इसकी मुझे ज़रूरत है, क्या इसको करने से वाकई मुझे कोई लाभ मिलेगा, या मैं किसी फैंटासाइज होकर ये काम कर रहा हूँ। इसका याद रखिएगा इस चीज़ की।
बढ़ते आगे और बात करते हैं कि कुंभ राशि वाले लोगों के लिए इस साल कौन सी मित्र राशि रहेगी और कौन सी शत्रु राशि रहेगी। आमतौर पर कुंभ राशि वाले लोगों को खुद कुंभ राशि, मेष, वृषभ, मिथुन, वृश्चिक और धनु राशि वाले लोगों से लाभ की स्थिति बन सकती है। आप इनसे मित्रता, व्यावसायिक संबंध, बिजनेस पार्टनरशिप, शादी ब्याह, रिश्ते, राब्ता रखना, ये सब कर सकते हैं। लेकिन मीन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला और मकर राशि वाले लोगों से हाथ जोड़कर कोशिश करें दूरी बनाए, दूरी बनाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अब बात करते हैं इस साल आपका लकी नंबर और लकी कलर कौन सा रहेगा। तीन, पाँच, छह और आठ नंबर लकी है। वहीं सफेद, हरा, काला कलर और कुछ ग्रे कलर आपके लिए अच्छा रहेगा। इस साल मैंने आपके लिए कुछ विशेष सावधानी बरतने वाला समय निकाला है, जिसमें सूर्य 14 जनवरी से 12 फरवरी तक केतु के साथ ग्रहण दोष ट्वेल्थ हाउस में खूब खर्चा, लीगल कॉम्प्लिकेशन, मानसिक शारीरिक तनाव, आंखों और शरीर में हड्डियों में तकलीफ दे सकते हैं। सात मार्च से दो मई तक इलेवंथ हाउस में मंगल केतु का, माफ करिएगा, मंगल और शनि का अंगारक दोष, रुपए पैसों में नुकसान, पैसा फंसना और इस प्रकार की स्थिति दे सकते हैं। दो मई से छह नवंबर तक ट्वेल्थ हाउस में मंगल केतु अंगारक दोष, एक्सीडेंट, चोट लगना, ये सारी स्थिति बना सकते हैं। वहीं सत्रह सितंबर से सत्रह अक्टूबर तक एट्थ हाउस में सूर्य लीगल कॉम्प्लिकेशन और आंखों में तकलीफ दे सकते हैं। इसके साथ साथ खुशी के पल भी आपका इस साल बहुत इंतजार करेंगे। एक जनवरी से सोलह जनवरी तक गुरु मंगल का परिजात योग रहेगा। सोलह जनवरी से सात मार्च तक टेंथ हाउस में स्वग्रही मंगल रुचक योग बनाएंगे। नाइन्थ हाउस में गुरु शुक्र का शंख योग एक सितंबर से ग्यारह अक्टूबर तक बहुत शुभ रहेगा। उन्नीस अप्रैल से चौदह मई तक स्वग्रही शुक्र फोर्थ हाउस में मालव योग बनाएंगे, जो सारी लग्जरी आपको देंगे। तो इन खुशी के पलों में खूब एंजॉय करिए, ट्रैवल कीजिए, एंजॉय करिए, फैमिली के साथ वक्त गुजारिए, क्वालिटी टाइम उन्हें दीजिए। इस साल बेहतर बनाने के लिए, सफलता के लिए मैं एक छोटा सा सूत्र आपको उपाय बताने जा रहा हूं, जिसको करना जरूरी है। शनि यंत्र को काले वस्त्र में साबुत उड़द अथवा उड़द की दाल से अष्टदल बनाकर उस पर स्थापित करें। उसके बाद काले अथवा नीले वस्त्र खुद धारण करें और काली माला से ओम शम शनैश्चराय नमः इस मंत्र के 69,000 मंत्र जाप करने होंगे। शनिवार का व्रत कर सकते हैं, तो शनि उपासना कर सकते हैं, जिसमें दशरथ कृत शनि स्तोत्र का पाठ करें, सुने, या फिर आप किसी से करवा सकते हैं सैटरडे को शाम को। कोशिश करें कि कंबल, काले तिल, उड़द, नीलम, श्याम धेनु, जूते, शमी वृक्ष की पूजा करना, आग के जड़ की उस पर कड़वा तेल सींचना और इन सब चीज़ों को किसी को गिफ्ट भी आप दे सकते हैं। विशेष ध्यान रखने योग्य ये बात है कि शनिवार के दिन शनि की वस्तुएं खरीद कर घर में नहीं लेकर आएं, जैसे काले वस्त्र और खाद्य सामग्री, तेल, यह सब चीज़ नहीं लानी चाहिए। लेकिन नया मकान बना सकते हैं, लोहे की वस्तु लाकर किसी को दान दें तो यह ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर आपके माता पिता जीवित हैं तो उनकी हर इच्छा को पूरा करना शनि के लिए आपको आशीर्वाद देने समान होगा।
इस साल एक सफलता के लिए मैं सूत्र बता रहा हूं जिसका अगर उपयोग करते हैं तो मजा आ जाएगा। आप में विद्यमान क्रोध आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। क्रोध को हटाइए तो ब्लड प्रेशर, हार्ट, डायबिटीज ये सब कंट्रोल आ सकती है और मन बहुत अच्छा रहेगा तो आप दूसरों को खुशियां दे सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले खुद खुश रहना इस साल का मुख्य एजेंडा होना चाहिए। इस क्रोध के चलते न केवल सही ढंग से काम नहीं कर पाएंगे बल्कि विलंब भी होगा और बहुत सारे रिश्ते भी बिगड़ जाएंगे। क्रोध रिश्ते में दूरियां लाते हैं और इनके टूटने का कारण भी बनता है। क्यों नहीं इस साल हम एक संकल्प लें कि हम क्रोध पर विजय प्राप्त करेंगे, क्रोध को पीने का काम करेंगे, जिससे न केवल आपका बल्कि आपके आसपास के सब लोगों का जीवन मधुरता भरा हो सकता है। और गुस्से से इंसान का खुद का जितना नुकसान होता है उतना हम किसी का नुकसान नहीं कर सकते हैं। बहुत बहुत आशीर्वाद कुंभ राशि वाले लोगों को, बहुत बहुत शुभकामनाएं नव वर्ष की। और साथ में आज मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देने के लिए इजाजत चाहूंगा। नमस्कार।
क्या आपको Gurudev Suresh Shrimali जी से मिलने का समय चाहिए? क्या आप वर वधु की कुंडली का मिलान करवाना चाहते हैं या फिर suresh shrimali जी से फोन पर संपर्क कर अपनी समस्या का समाधान प्राप्त करना चाहते हैं? साथ ही श्रीमाली जी की यात्राओं एवं उनके प्रवास की संपूर्ण जानकारी चाहते हैं तथा गुरुदेव द्वारा बताई गई सभी तरह की साधनाओं तथा पूजन सामग्रियों की संपूर्ण जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं।
आज को कल से मिलाती है कुंडली, आज ही कल का हाल बताती है कुंडली। जब अथक परिश्रम के पश्चात भी बना रहे अभाव, परेशानियां और बाधाएं बदले आपका स्वभाव। अपनी भावी समस्याओं को समय पूर्व ही जान जाएंगे, ना केवल जानेंगे पर समाधान भी पाएंगे। तब कुंडली बनवाकर इन सभी से निजात पाएं। कौन मित्र है और कौन है शत्रु? जीवन साथी में ढूंढते हो प्रेम या प्रेम में ढूंढते हो जीवन साथी? शिक्षा, करियर, नौकरी हो या व्यवसाय, पद उपलब्धि और कैसे मिलेगा सम्मान। कुंडली भविष्य का प्रवेश द्वार है और समस्याओं के समाधान का आधार है कुंडली। आपके भविष्य का दर्पण है कुंडली। समाधानों के द्वारा दुखों का अर्पण है कुंडली। जन्म कुंडली में शरीर के सभी अंगों का विचार तथा उनमें होने वाले रोग या विकारों का विचार कुंडली के भिन्न-भिन्न भावों से किया जाता है। आप में सभी प्रतिभाएं विद्यमान हैं, फिर भी आप असफल क्यों हो रहे हैं? इन सभी बातों के बारे में जानने के लिए आप भी जरूर करवाएं कुंडली विश्लेषण। Gurudev Suresh Shrimali जी से व्यक्तिगत मिलने के लिए संपर्क करें।
25 नवंबर, 20 दिसंबर दिल्ली 654 206 85, 645 446 25, 26 नवंबर, 15 दिसंबर, 24 दिसंबर मुंबई 932 427 2446, 932 237 7660। 2 व 3 दिसंबर कोलकाता nine eight three one six zero two five one two. बाईस व तेईस दिसंबर Dubai nine seven one five zero eight two eight three zero two four. पच्चीस दिसंबर Nagpur nine three seven one zero seven three four eight seven. सत्ताईस नवंबर इंदौर, चार दिसंबर जमशेदपुर, आठ दिसंबर सूरत, नौ दिसंबर बड़ौदा, दस दिसंबर अहमदाबाद, सोलह दिसंबर बेंगलोर, सत्रह दिसंबर हैदराबाद, इक्कीस दिसंबर गुड़गांव। Zero two nine one five one nine double zero double zero nine three one four seven two eight one six five.
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0291 519 0000, 243 2625, 98290 26625, 8955896625। Email info at the rate graho ka khel dot com dot I N, website W W W dot grahon ka khel dot com dot I N.